Lalchi Rasoi से मैं रेनू अपने फूड लवर्स का स्वागत करती हूँ। आज हम बनाएँगे दो किस्म के chaat, एक मैं क्रीमी chaat बनाऊँगी और एक मैं सिंपल chaat बनाऊँगी। इसके लिए हम लेंगे कटे हुए केले, अनार छीलकर, एप्पल काट कर, तरबूज के बीज निकाल कर और अंगूर। हम केले यहाँ पर तुरंत काटे हैं, आगे से काट कर नहीं रखे हैं, नहीं तो वो काले पड़ जाएँगे। और हमने यहाँ पे एप्पल भी अभी तुरंत काटा है। एप्पल भी आगे से काट के रखने से वो भी काले पड़ जाते हैं। ये इसलिए आपको जब भी chaat बनाने हो ये तुरंत इस इन दो फल को तुरंत काटे। हमने यहाँ पे तरबूज के बीज निकाल कर लिए हैं। इसके अलावा आपको जो भी फ्रूट पसंद है आप ले सकते हैं, पपीता, स्ट्रॉबेरी, जो आपके पास अवेलेबल हो आप सब फ्रूट इसमें डाल सकते हैं। हम सब फल को अच्छी तरह मिला लेंगे। हम पहले यहाँ पे क्रीम वाले chaat बनाएँगे। यहाँ पर मैंने ठंडी घर की क्रीम ली है, उसमें एक चम्मच मैं पाउडर शुगर ऐड करूँगी और उसे अच्छी तरह मिला लूँगी और उसमें हम फ्रूट डाल देंगे। ठंडी क्रीम में ये chaat बनाने से गर्मी में खाने के लिए बहुत ही टेस्टी लगता है। और हम सब फ्रूट को अच्छी तरह क्रीम में कोट करेंगे। आप चाहे तो मार्केट वाला क्रीम का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन घर के अगर फ्रेश क्रीम हो तो उसमें भी आप बनाइए, बहुत ही टेस्टी बनते हैं। यहाँ पर मैं थोड़े से chaat मसाला ऐड कर रही हूँ। यहाँ पर थोड़ी सी भुना हुआ जीरा पाउडर, यहाँ पर मैं काला नमक का इस्तेमाल करूँगी। काला नमक से chaat का स्वाद बढ़ जाता है। यहाँ पर मैं दो पिंच मिर्ची का इस्तेमाल कर रही हूँ क्योंकि मुझे थोड़ा तीखा पसंद है। और यहाँ पर मैं पुदीने पत्ते के पाउडर इस्तेमाल कर रही हूँ जो कि chaat का स्वाद और बढ़ा देता है। गर्मियों में ये chaat बहुत ही रिफ्रेशिंग देता है। इसे आप तुरंत बनाइए और तुरंत ही सर्व करिए। ये chaat खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। इस तरह आप chaat बनाकर आप तुरंत इसे सर्व कर दीजिए। हम हम दूसरा सिंपल वाला chaat बनाते हैं। उसके लिए हम फ्रूट में सादा नमक डालेंगे, थोड़ी सी कुटी हुई काली मिर्च और यहाँ पर हम एक चम्मच chaat मसाला डालेंगे, थोड़ा सा भुना हुआ जीरा डालेंगे और यहाँ पर हम थोड़ा सा काला नमक ऐड करेंगे और लास्ट में नींबू का रस। इसे मिलाकर अच्छी तरह हम सबको मिला देंगे और मिलाकर हम इसे तुरंत सर्व कर देंगे। इस तरह हमारा एकदम सिंपल chaat तैयार है। अगर आप इसे व्रत में खाने के लिए बना रहे हैं तो आप यहाँ पर सेंधा नमक यूज़ करिए। अगर आपको मेरी ये chaat की रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक एंड शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।